नमस्कार, welcome to your channel stock market wizards. आज के वीडियो में हम Tech Mahindra का Q4 का जो रिजल्ट आया है, रिजल्ट को एनालिसिस करेंगे। उसके साथ रिजल्ट के हिसाब से क्या प्राइस एक्शन बन रहा है एंड हमारे लिए कौन सा लेवल परफेक्ट रहेगा इस स्टॉक में एंट्री करने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए। एंड देखिए, जब इस टाइप का स्टॉक में करेक्शन आता है एंड स्टॉक का प्राइस मल्टीयर का सपोर्ट के आसपास आ जाता है, वहाँ पे हमको एक अपॉर्चुनिटी देता है हमेशा से। आप HDFC bank देखिएगा, HUL को देखिएगा, रिलायंस को देखिएगा, इस टाइप का स्टॉक को हमेशा से आपको मल्टीयर का सपोर्ट के आसपास थोड़ा सा रिस्क लेना है with proper quantity management. Level क्या रहेगा, रिजल्ट क्या है, डिटेल्स में अभी एनालिसिस करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आप stockmarketwizards चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। देखिए, first of all Tech Mahindra आज जो है अराउंड 32 रुपीज का डिविडेंड डिक्लेयर किया है, जो कि एक पॉजिटिव पॉइंट है। लेकिन डिविडेंड को छोड़कर बाकी कुछ भी पॉजिटिव नहीं है रिजल्ट में। पहले हम देख लेते हैं स्ट्रीट क्या एस्टिमेट कर रहा था, मतलब स्ट्रीट का एक्सपेक्टेशन क्या था। देखिए, Q4 में यहाँ पे जो प्रॉफिट आया है ना 1117 करोड़ का, लेकिन यहाँ पे स्ट्रीट एक्सपेक्ट कर रहा था 1275 करोड़ का, जो कि एस्टिमेट मिस हुआ है अराउंड 12.3% से, जो कि एक नेगेटिव है। उसके साथ अगर आप रेवेन्यू देखेंगे, रेवेन्यू में भी ड्रॉप हुआ है as per the expectation. EBITDA इसमें भी ड्रॉप हुआ है 20% का, मार्जिन में भी ड्रॉप हुआ है। देखिए, टोटल पॉइंट जो यहाँ पे नेगेटिव है रिजल्ट में, जो स्ट्रीट एक्सपेक्ट कर रहा था। नेक्स्ट अभी चलते हैं क्या रिजल्ट आया है compare to previous quarter. Previous quarter में जो भी रिजल्ट आया था, अभी क्या रिजल्ट आया है। देखिए, जो Q3 FY23 जो है, यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट था ना वो था 1296 करोड़ का, लेकिन अभी कितना आया है 1170, जो कि डाउन है 13.8%, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट है। रेवेन्यू में भी एग्जैक्टली 0.1% का डाउन है, ये भी एक नेगेटिव है। ईबीटा में भी 20% के आसपास डाउन है, मार्जिन में भी यहाँ पे डाउन है। देखिए, सारा पॉइंट अगर देखेंगे एंड रिजल्ट को हम सम करके देखेंगे, रिजल्ट इतना अच्छा नहीं है। लेकिन जो स्ट्रॉन्ग स्टॉक होता है एंड जो क्वालिटी स्टॉक होता है, उनका जब बुरा टाइम चलता है वहां पे हमको इन्वेस्टमेंट करना है प्रॉपर प्राइस एक्शन लेवल के साथ। तो लेवल क्या बन सकता है, अभी हम चलते हैं चार्ट के ऊपर। देखिए, आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है, ये ओपन है Tech Mahindra versus USD INR का। देखिए, इस चार्ट में प्राइस जो भी ट्रेडिंग कर रहा है ना, उसका मल्टीयर का सपोर्ट के आसपास, जो कि स्टार्ट हुआ था 2007 से। प्राइस देखिए इस लेवल के आसपास जब भी आया है, प्राइस को मल्टीपल टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा था। एंड देखिए 2021 में यहाँ पे ब्रेकआउट आया है। ब्रेकआउट आने के बाद देखिए प्राइस वही उसका मल्टीयर का सपोर्ट के आसपास यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है।
अगर मानिए नेक्स्ट 2-3 डे यहाँ पे कुछ बड़ा फॉल देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे जो ब्लैक लाइन जा रहे हैं ना, इस ब्लैक लाइन के आसपास आपको इस स्टॉक को इन्वेस्ट करना है। लेवल क्या रहेगा मैं आपको Tech Mahindra का चार्ट में लास्ट में दिखाऊंगा, अभी के लिए आप इस चार्ट को देखिएगा। देखिए ये ब्लैक लाइन हो जाएगा मल्टी ईयर का सपोर्ट। मानिए यहाँ पे गैप डाउन नहीं होता है किसी भी वजह से, तो यहाँ पे हम एक बार अप मूव दे सकते हैं एंड जो ब्लू लाइन यहाँ पे जा रहा है ये हो जाएगा उसका मल्टी ईयर का सपोर्ट। हम यहाँ पे मल्टी ईयर का सपोर्ट से रिवर्स कर जाएंगे, नहीं तो सबसे जो बेस्ट जोन रहेगा ये ब्लैक लाइन, इस ब्लैक लाइन के आसपास आ जाएगा। यहाँ से प्राइस बाउंस करके लाइफ हाई को टेस्ट कर सकता है, क्योंकि जो ब्लैक लाइन हो जाएगा एक मल्टी ईयर का सपोर्ट एंड यहाँ पे थोड़ा नीचे आ जाएगा तो 10-12% के आसपास, वो तो हमारे लिए एक बेस्ट रहेगा Tech Mahindra में इन्वेस्ट करने के लिए। देखिए Tech Mahindra को अभी के लिए मैं सेलिंग मोड में नहीं हूँ, अभी मैं बाइंग मोड में हूँ। अगर मेरा लेवल के आसपास आ जाएगा मैं वहाँ पे बाय कर लूंगा, मेरे पास ऑलरेडी है, मेरा लेवल के आसपास आ जाएगा वहाँ पे मैं एवरेज भी करूंगा और लेवल क्या होगा मैं अभी आपको शेयर कर दूंगा। ये तो हो गया Tech Mahindra versus USD INR का चार्ट। मैं आपको लेकर अभी चलता हूँ Tech Mahindra का प्राइस चार्ट के ऊपर। देखिए यहाँ पे जो चार्ट ओपन हुआ है Tech Mahindra का वीकली में चार्ट ओपन किया हो, इस ब्लू लाइन के ऊपर फोकस कीजिएगा जो अपर बाउंड्री है। देखिए ब्लू लाइन Tech Mahindra के लिए हो गया है एक मल्टी ईयर का सपोर्ट एंड मल्टी ईयर का सपोर्ट क्या बन रहा है 950 के आसपास। अगर किसी भी वजह से गैप डाउन होता है तो 950 में एक टेम्पररी सपोर्ट देखने को मिलता है, लेकिन अगर रिजल्ट की वजह से और ज़्यादा सप्लाई आ जाता है तो हमारे लिए जो बेस्ट जोन रहेगा जहां पे हम स्नाइपर एंट्री कर सकते हैं वो रहेगा यहाँ पे 850 के आसपास। तो एनी गैप डाउन हमको स्टॉक में एंट्री करना है for long term and high probable है कि नेक्स्ट 1 ईयर में प्राइस उसका लाइफ हाई को टेस्ट कर सकता है। यहाँ पे नीचे से इस ब्लैक लाइन के ऊपर फोकस कीजिएगा, माने यहाँ पे और 10 से 12% का नीचे इस स्टॉक का प्राइस आ जाता है ना, इस स्टॉक मल्टी ईयर का सपोर्ट के आसपास आ जाएगा, जो कि लेवल बन रहा है यहाँ पे अराउंड 14% के आसपास। 850, 850, 800, 900 ये जो जोन है इस स्टॉक के लिए बेस्ट जोन है इस स्टॉक को अकुमुलेशन करने के लिए। अब मानकर चलिए यहाँ पे 800 से 900 इस जोन में स्टॉक सपोर्ट ले सकता है एंड यहाँ से रिवर्सल हो सकता है, उसका नीचे थोड़ा जा सकता है, फिर भी आपको प्रॉपर क्वांटिटी मैनेजमेंट के साथ इस स्टॉक को होल्ड करना है, क्योंकि देखिए ये ब्लैक लाइन हो गया मल्टी ईयर का सपोर्ट, जो कि पहली बार ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे एस्टेब्लिश हुआ था 2009 में, नेक्स्ट यहाँ पे 2020 में टेस्ट किया एंड एक चैनल अभी के लिए इस मोमेंटम लाइन अभी के लिए हो गया मल्टी ईयर का सपोर्ट। तो best level for investment Tech Mahindra बनेगा 900 से 800 का जोन में। अगर आपके पास है नो डाउट आपको अभी होल्ड करना है, अगर आपको एवरेज करना है 900 से 800 का जोन बेस्ट जोन है, आपको एवरेज करना है। अगर फ्रेश एंट्री करना है तो गैप डाउन अगर होता है 5 से 10% वहां पे आपका अकुमुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं एंड प्रोबेबिलिटी हाई है कि आने वाले टाइम में यहाँ से आउट परफॉर्म कर सकता है, लेकिन आपका मिनिमम व्यू 1 ईयर का होना चाहिए।
क्योंकि रिजल्ट के वजह से यहाँ से 10 या 15% का डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, जिसका चांस है। लेकिन अगर मार्केट पहले से ही डिस्काउंट कर दिया होगा, जैसे कि अभी हम देख रहे थे या हाई से जो 1300 से जो भी करेक्शन कर रहा है, तो उसी केस में शायद 4-5% में भी सेटल हो सकता है। तो प्राइस एक्शन के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन अगर नीचे आता है हमारे लिए वो अपॉर्चुनिटी रहेगा, ना कि हमको स्टॉक को सेल करना है। I hope कि आप डिटेल्स एनालिसिस समझ पाए होंगे। अगर आपका कुछ डाउट है तो वीडियो नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।